हाई, आयाना लाइश्टाइल में आप सबका स्वागत है आज का जो हमारा डिजाइन है वो क्रॉप स्वेटर के फॉर्म में है गर्ल्स के लिए है ये पर अगर आप चाहें तो उसे जैन्स का लेडिस का बोईस का किसी का भी फुल स्वेटर भी बना सकते हो एक बार प्लीज इस डिजाइन को ध्यान से देखिए इस डिजाइन में नीचे जो बॉर्डर है वो साबुदाना डिजाइन है फिर बीच में प्लेन डिजाइन है फिर वापस जो बॉर्डर है वो साबुदाना है फिर प्लेन डिजाइन है इस tutorial में आपको ये woolen crop top बनाना बताऊंगी इस sample का जो look है आप देख सकते हो इस design के sample का look इस तरह से दिख रहा है इस design में मैंने आपको पहले plain design बना के दिखाई है और उपर इसका border बना के दिखाया है tutorial पर जाने से पहले अगर आप इस channel को first time देख रहे हैं screen से right hand के तरफ अगर आप देखोगे तो 7 फंदे हमने छोडए है और screen से left hand के तरफ आप देखोगे तो हमने 8 फंदे चोडए है और बीच के 5 फंदों के ये design है तो आप अभी पहली सिलाई देख रहे हैं पहली सिलाई हमने सीधी बुनी है सीधी देखने के लिए स्क्रीन को आपको लेफ्ट से राइट के तरफ देखना है इसमें हमने साथ फंदे ब्लू कलर के बुने है एक फंदा वाइट कलर का बुना है तीन फंदे ब्लू कलर के बुने है एक फंदा वाइट कलर का बुना है और आठ फंदे हमने ब्लू कलर के बुने हैं इस तरह से हमारी पहली सिलाई कम्क्लीट होती है अब हम बढ़ेंगे दूसरी सिलाई की तरफ सेकंड सिलाई हमने उल्टी बुनी है उल्टी देखने के लिए आप स्क्रीन को देखिए राइट से लेफ्ट के तरफ आठ फंदे हमने ब्लू के साइट में छोड़े हैं फिर एक फंदा वाइट का बना है तीन फंदे ब्लू के बने हैं एक फंदा वाइट का और साथ फंदे ब्लू के अब हम आ गए तीसरी सिलाई की तरफ इस सीधी सिलाई में साथ फंदे ब्लू के छोड़ते वे हमने एक फंदा ब्लू का बना है एक वाइट, एक ब्लू, एक वाइट, एक ब्लू और आठ ब्लू के हमने साइट में छोड़े हैं अब हम बढ़ते हैं चौती सिलाई की तरफ चौती सिलाई हमने तीसी सिलाई के जैसी बुनी है बस फरक ये है तीसी सिलाई सीधी बुनी थी चौती सिलाई हमने उल्टी बुनी है इस तरह से चौती सिलाई कम्प्लीट करके हम पहुचते हैं पाचवी सीधी सिलाई की तरफ, पाचवी सिलाई में हमने 9 फंदे ब्लू के, 1 फंदा वाइट का और बाकी के 10 फंदे हमने ब्लू के बुने हैं, अब हम बढ़ते हैं छटी उल्टी सिलाई की तरफ, इस सिलाई में हमने 9 फंदे ब्लू के बुने हैं, 1 वाइट, 1 ब्लू, 1 व एक ब्लू, एक वाइट और नौ ब्लू, इस तरह से साथवी सीधी सिलाई कम्प्लीट करके हम पहुचते हैं आठवी उल्टी सिलाई की तरफ, आठवी उल्टी सिलाई हमने दूसरी उल्टी सिलाई के जैसी बुनी है, इसमें हमने आठ फंदे ब्लू के बुने है, एक और साथ फंदे ब्लू के बुने हैं इस तरह से ये सिलाई complete करके हम पहुचते हैं 9th सिलाई की तरफ 9th सिलाई हमने as it is 1st सिलाई के जैसी बुनी है इसमें हमने 7 फंदे ब्लू के 1 white, 3 blue, 1 white और 8 blue इस तरह से हमारी 9th सिलाई complete होती है अब 9th सिलाई में हमारा जो plain design है वो over होता है अब हम इसका part 2 जो की साबुदाना design है border का वो बनाना देखेंगे border के लिए हम दूसरा color use ले रहे हैं border जैसा कि मैंने वीडियो के starting में बताया साबुदाना design है साबुदाना design बनाने के लिए हम एक फंदा सीधा बनेंगे फिर एक फंदा उल्टा बनेंगे फिर एक फंदा सीधा बनेंगे फिर एक फंदा उल्टा बनेंगे इस तरह से हम इस line को complete करेंगे अगर आपको ये design और detailing में देखनी है तो description box में design no.6 का link है आप उस पे जाके साबुनार design को और properly देख सकते हो हमने simple design 9 सिलाई में डाला था उसके बाद हमने और 5 सिलाईयां plain बनी अब ये हमारी पंदरवी सिलाई है पंदरवी सिलाई complete करके हम आते हैं तोलवी उल्टी सिलाई की तरफ सोलवी सिलाई में जो हमारा सीधा फंदा आ रहा है उसे हम उल्टा बुनेंगे और जो उल्टा फंदा आ रहा है उसे हम सीधा बुनेंगे यानि कि पंदरवी सिलाई में जो सीधा बुना था वो यहापे उल्टा बुना जाएगा और जो पंदरवी सिलाई में उल्टा बुना गया था उसको यहापर सीधा बना जाएगा इसी तरीके से हम सोलवी उल्टी सिलाई को कम्प्लीट करेंगे और सत्रवी सिलाई, पंद्रवी सिलाई के जैसे बनी जाएगी अब देखिए यह बन के तयार हो गया है जो हमने आपको उपर बॉर्डर में डिजाइन बनानी बताई है वो इसके नीचे वाले बॉर्डर में भी बनेगी बॉर्डर की डिजाइन बनाने के बाद हमारा यह प्लेन सिंपल डिजाइन आएगा फिर वापस हमें एक बॉर्डर बनाना होगा मतलब border, plain design, फिर border इस तरह से हमारा ये design over होगा और आपका crop top sweater के form में बन जाएगा I hope आज का वीडियो आपके लिए useful रहा हो अगर आप इस design को try करते हैं तो please अपने experiences जरूर शेर करें हमसे So, आज के लिए इतना ही Thank you so much for watching Please don't forget to like, share, comment and subscribe Till then, stay tuned and bye